के कई तू कितना भी कर ले राम कितना भी दूर हो जाए भारत कितना भी दूर हो जाए पर इन दोनों भाईयों का अपार प्रेम बना ही रहेगा आखों से उपमा दिया है मेरे भाई वेहन ये आख ने दूसरी आख को कभी देखा नहीं देखा है नहीं देखा है इस आख ने इसे कभी देखा नहीं साथ में सोते हैं साथ में उठते हैं साथ में इजहार करते हैं ऐसे परमात्मा को बिना देखी ही प्रिती हो जाए उससे भक्ति कहा करते हैं केती मेरे लिए तो भारत और राम दोनों आख के जैसे हैं तुने कैसे बचन मांगे लिए भागमान राम का आगमन होता है भारत और शक्त्रगन अपनी मामा की गाउ में गया हुआ राम आते हैं और पुछते हैं कि हमारे पिता का चेहरा कैसे मुर्चाया हुआ है क्यों मुर्चित हैं लक्षमण जी पूछते हैं कि कई कहती है कि अम राज आभी से एक भारत का होगा राम खुशी के मारे आनंद में जूम उठते है राम कि राज आज मेरे सामने भरत का होगा आती हुटतम मैं राज करूँ या मेरा भाई करे दोनों में कोई अंतर नहीं लेकिन कहते हैं अब तो बताओ कि मेरे पिता का चेहरा क्या उमर जाया है मेरी मा कहते है मैंने के साथ साथ कि चोदह वरस का आपके लिए बनवास भी बाग लिया है कि आपको कोई दुख होगा ऐसे माताब के पुत्र हो तो भारत में फिर से सत्य जाए एक तरफ पिता मुर्चित पड़ा है बद्वों से हैं दूसरी तरफ कुल्टा के कई कहती है राम तुम्हे कोई दुख है क्या इतना दुख होने के बाद में भी राम ने कहा कि सुन जननी स्वे सुत बड़ भागी जे पित्मात चरण हो अरे माँ धन्य है वो पुत्र जिसे माता पिता की सेवा का सुन्दर यो सर्म इतने दुख की गड़ी है फिर भी धरम पे मर जाना नहीं सर्म की बात एक वो राम है और आज के राम की बात करें एक बुढ़ी माँ दस बच्चों का पेट भर सकती लेकिन दस बच्चे एक बुढ़ी माँ बापका पेट नहीं बर सकते कहीं हम कथा कर रहे थे भोजन करने के लिए बैठे संत का सुभाव है पहले दूसरे को प्रसाद देना बात में खुद खाना नहीं तो हरार महादेव बुढ़ी माई को मैंने कहा मैया भोजन कर ले मा कहने लगी बाबा आज मेरा उपवास है अरे मा आज ना तो तीज है ना कोई त्योहार है ना एकादसी है ना सेवरात्री है किस चीज का उपवास है मा कहने लगी बाबा मेरे दो बेटे हैं पंद्रा दिन का भोजन मैं एक बच्चे के घर करती हूँ और पंद्रा दिन का भोजन मैं दूसरे के घर करती हूँ आज जिकतिस तारीख है, इसलिए मेरा उपवाश है, 15 दिन का भोजन एक बेटे के पास, 15 दिन का भोजन दूसरे के पास, आज 31 तारीख है भगawan, इसलिए आज का दिन परमात्मा के पास, कितना दुर्दयों लगता है कि ये वो रामः की धर्ती है ये वो कृष्ण की धर्ती है बैकूंट में किसी चीज की कमी नहीं है महाराज संत का सामिध्य, गुरु की कृपा और इन माताओं के प्रेम को पाने के लिए भगवान स्वयम मृति लोक में अवतार लेते हैं और हमारे पुत्र इन्हें नहीं समझ पाते हैं इसे कितना बड़ा दुर्दयों कहाँ जाए सिक्षा, संस्कृति और संसकार का अभावर है सुईकार किया है उन्होंने का ठीक है हम जाए बनबास जाने के तैयारी कर लक्षमर जी ने कहा भीया आप मेरा बनबास हो गया है लक्षमर ने पकड़ लिया हाथ कहा मैं भी जाओगा राम जी ने कहा भीया बनबास तो माने मेरे लिए मागा है लेकिन आप कैसे जाओगे बुलने अरे भीया यहां सब्दों पे धहन देना जरा से मर्यादा रामेन क्या बता रहते वारी जी कि चवदा अबरिस राम बनबास ना जानकी कव बनबास मागा गया ना लक्षमर लक्षमर जी कहते हैं मैं भी चलूँगा बोले आप कैसे जाएगे यहां तो मर्यादा है विविवाह हुआ है और मिला का क्या होगा बोले मैं कुछ नहीं जानता मुझे आपके चर्णों में जीना है मुझे जाना है महराज लक्षमर जी भागवान ने कहा ठीक है लेकिन अब आप स्वतंत्र नहीं है आपकी जीवन संगिनी उर्मिला से भी पूछ लेना लक्षमर जी ने जाकर के उर्मिला से कहा तो मेरे बड़े भीया का बनवास हो गया है मुझे भी उनकी सेवा में जाना है मेरा भाई दुखी रहे और मैं राजवाल में सो ये मुझे उचित महीं लगेगा मुझे तो वहीं रहना चाहिए उसी हालत में रहना चाहिए जिस हालत में मेरा भाई हो क्योंकि भाई तो वही है जो भाई से मुक्त कर दे जो भाईवीत कर दे वो भाई नहीं हुआ करता और मिनाले कहा है स्वामी आप जाओ एक वर्स नहीं चोदाह वर्स मैं इस द्वार पे खड़ी होकर आपकी प्रतिक्चा करोंगी लेकिन आप अपने धर्म से अपने कर्म से अपनी सेवा भावना से मत्मु करना आपका भाई है और अगर आप अपने प्रभू की सेवा करोंगे भाई की सेवा करोंगे उससे बढ़ करके कुछ नहीं है ऐसी बहुए घर में आए तो आनंद बरस जाए भाई तो एक भाई का विनास हो तो दूसरी हस्ती जेठानी ने दो गलास में दूद डालना चालू करना है एक में अपने बेटे के लिए एक में देरानी के लिए तो नहीं सोचेगी कि उसमें दूद दूद पानी वाला उधर चला जा मलाई मेरे बच्चे में आजा यह कली उपकर मलाई मेरे में आजाए और पानी वाला उसके बेटे में चला जाए अपने बेटे को मलाई खिलाना दूसरे को पानी पिला फिर यह भारत की संस्कृति कहा है यही भावना पहले हिदे में धारना बनती है फिर बात जुबान प्याती है जुबान से उठकर यही हाथ जो भावना पैर छूते यही आँखे जो भावने कभी उठती नहीं यही आपस में युद्ध करने लगते हैं और बात को टोर के चहरी तक चाए इस जमाने में कलेजा हिला देते हैं लोग और सगे भावी को जहर हस के पिला देते हैं और यहां लक्षमण जी कहते हैं कि नहीं मैं तो आपके साथ चलूँगा रामचरित मानस में जानकी से भी बड़ा त्याग उर्मिला का माना गया चौदा हवर्स तक उर्मिला लक्षमण का इंतुजार कर रही थी जांकी केती में भी चलूँगी राम केती ने तुम कहां जाओगी मेरे साथ जिस जंगल में जाओँगी भोर कठोर सिंग जंगल है कैसे रहोगे आप कैसे चलोगे मेरे साथ नहीं पत्नी हूँ मैं आपकी जीवन संगिनी हुँ मैं आपकी अगनी के फेरे लेकर सपत लिया है कि सुख दुख में मैं आपके साथ ही रहूँ कि आपतिकाल परक्ये चारी देरज धर्म मेत्र यरुनारी मुशिवत के दिन में धीरज, धर्म, मित्र और नारी की पहिचान होती है और जान की पतिवरता नियम को ध्यान में रखते हुए वहाँ से निकली है लेकिन हद हो गया जब के कई ने कहा कि इसके भी वलकर वस्त्र पहने जाएंगे के कई ने कहा सब को अगर तापस वेस विसेस उदासी अचोदा वरस राम बन पासी जान की तुम्हें भी वलकर वस्त्र पहनना पड़ेगा बसिष ने कहा नहीं जान की यह मर्यादा के विचुद्ध हम नहीं सुन सकते सुमंत्र के साथ भगवान वनवास के लिए गए न सारे लोग चल पड़े हैं महराज और आज अजद्या में कोई नहीं बचा है सवराम जी के पीछे पीछे जा रहे है और गोष्वामी जी ने अजद्या को समसान के जैसा बता दिया भगवान राम बनवास के लिए जा रहे है चल रहे है चल रहे है ठक गए है भगवान को लीला करनी है न संध्या काल का प्रहर है सोने की बेवस्था करते हैं और जैसे ही जो ध्यावासी सो जाते हैं ब्रह्म मुहुर्थ में भगवान राम लक्षमन और जानकी के समेच सुमंत्र के साथ निकल जाते हैं भगवान चले जा रहे हैं रास्ते में जो लोग देखते हैं मेरे भाई वहन आज आज में दो चीज़ से ड़ता है एक समाज से दूसरी मोद से आपके घर में खाने के लिए पैसे नहीं है मा की दवा के लिए पैसे नहीं है लेकिन अगर कहीं समाज में कोई कारिक्रम है तो आपको उसके लिए दूग ला करके लगाना ही है चाहे ब्याज के क्यों न लाना हुआ भगवान जब निकलते हैं न तो वहाँ पर जो भीप्रे लोग देखते हैं ब्राम्वन लोग देखते हैं और कहते हैं गाव में चर्चा हो रही है कि राम सरिस सुत कानन योगुग माला राम जैसे पुत्र को वनवास देना चाहिए क्या वो इस लायक है कह कहीं सुने तुम कहा लोग राम को वनवास दे दिया यह सुने कर लोग क्या कहेंगे कौशल्य अरुदन कर रही है दस रत को जगाने की कोशिस करें उठो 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 बेगिस्वई कर हुपाई उठो बेगिस्वई कर हुपाई जैह विदी सोग कलंग को नसाई उठो जाग कोई ऐसा उपाई करो जिससे इसमाते से कलंग ना लगे कि जेहे भाति सोक कलंग क जाई उपाय करी कुल पालही यही वाति सोक क कलंग क जाई उपाय करी कुल पालही जय जाम चंप विपाल भेजु मन अरन भाव भाव जाई जय जाम चंप विपाल भेजु मन अरन भाव जाई जाम चंप विपाल भेजु मन अरन भाव जाई जय ही भाति सोक कलंग जाई उपाय करी कुल पालही जाम चंप विपाल भेजु मन अरन भाव जाई जाम चंप विपाल भेजु मन अरन भाव जाई जात बल जने बात दूसरे चालनी जिमिभान विन दिन लाण विन तनू चंद विन दिमिजामि दिनू जिमिभान जैसो लसी जासक्त भुजिनू समुझे धाओ जिया कामी नियुक्त समुझे आओ जिया कामी नियुक्त उठो कोई ऐसा उपयोब करो कोई ऐसा उपाय करो लेकिन का बरसा जब क्रिसी सुखाने भगवाने निकल गए अब जवासियों को सोता छोड़ कर निकल गए ब्रह्म महोर्त में जब लोग उठे हैं देखते हैं राम नहीं है इसलिए कहते हैं न कि हरी की कथा में सत्संग में आने के बाद सोना नहीं चाहिए भगवान राम चले जा रहे हैं ती ब्रगती को देख करके निसाद राज ने देखा है कि सायद उसकी नगर की तरफ को याक्रमन करने आ रहा है निसाद राज ने युद्ध की तयारी कर ली ओर्ड रूप से लेकिन उसने भगवान की पावन चबी को देखा प्राश्टांग दंडवत किया है और भगवान सुरसरी के किनारे पहुंचे हैं और वहाँ से आवाज लगा रहे हैं केवट को लगाई आवाज भी है चलेगा किस्टों कीवट को आने हो केवट केवट सुनके अनुसुनी कर देता है नाव नहीं लेके आता है भागवान बार बार आवाज देते हैं केवट सुनके अनुसुनी कर देता है तुमागियनावना केवट याना तो काहाई तुम्हार मरम मैं जान। योगी स्टीव दित्पस्वी जिसकी महिमा को नहीं जान सकते। एक साधारण के वड़ कहता है महाराज कहाई तुम्हार मरम मैं जाना। मरम क्या जानता था। कि छुवत सिला भरी नारी तुहाई बाहन तेनं काच अकठिना। ग्रभू, मैंने सुना है कि आपके चरण रज लगते ही एक पत्थर से नारी उत्पन्न हो गए। कितना बादसल्य भाव है केवट। गोतम नारी अहिल्या को तारा है, चरण रज लगते ही गोतम नारी तर गई है। कितना मैंने सुना कि आपके चरण रज लगते ही पत्थर से एक नारी उत्पन्न हो। तो महराज मेरी ये तो लकड़ी की नईया है। इसकी क्या मजालोगा। केवट को वास्तो में भगवान की चरणा मती लेनी है। और केता मारा सुनो, मैं नाव नहीं लाओंगा। और अगर आपको मुझे या मेरी नईया में बैठके वह पार जाना है। अपनी मन के भाव कहता केवट। एकसर इस चीज को बहुत से लोगों ने सुना होगा। के मेरी छोटी सीना तेरे जादू बरे पाव। डर लागे मूरे राव। भला कैसे बैठाओ अपनी नाव में राव। मेरी छोटी सीना तेरे जादू बरे पाव। डर लागे मूरे राव। भला कैसे बैठाओ अपनी नाव में राव। मेरी छोटी सीना तेरे जादू बरे पाव। केताय भगवत चलते हो। मुझे आपकी चरण की रज में जो जादू है उससे डर है। और अगर आपको उस पार जाना है तो थोड़ी सी मेरी वाद माने में पड़ेग। वेक्ति से नहीं वेक्ति तुछे प्राम करो। आदमी के गुणों से प्रेम और अउगुनों से नफ्रत बनाव। अथायो को तुरत स्विकार करलो। पुरायो को टालो। धीरे धीरे छूट जादू। प्रहु आपको पुण।